नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल HVS Studies में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपके लिए सितंबर मंथ का करंट अफेयर लेकर आ गया हूं। इसमें पूरे 100 क्वेश्चन होंगे और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और इतने इंपॉर्टेंट हैं, या तो वो पहली बार हुआ है, वो इवेंट पहली बार हुआ है, या तो फिर कुछ ऐसा अपॉइंटमेंट है जो कि स्पेशल है। ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर कवर की हैं, स्कीम्स वगैरह, कोई बैंक से रिलेटेड कोई करंट अफेयर है, सब कुछ यहाँ पर कवर है इन 100 क्वेश्चंस में। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चलिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप जनवरी से जून तक का करंट अफेयर 2021 का करना चाहते हैं तो आप इस ई बुक को खरीद सकते हैं। सिर्फ उनतीस रुपये की आपको दे रहे हैं और 600 बेस्ट क्वेश्चन का यहाँ पर कलेक्शन है। जुलाई के लिए और अगस्त के लिए मैंने यहाँ पर आपको वीडियो प्रोवाइड करा रखी है, वहाँ से आप इसको कर सकते हैं। और सितंबर का मैं यहाँ पर आपको कराने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन है, पैरा ओलंपिक हुआ था जो पिछला मंथ गया है, तो para Olympic 2020 javelin thrower है Sumit Antil wins gold for India, belong to which game, belong to which यहाँ पे स्टेट होगा, माफ कीजिएगा, विच स्टेट। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ये हरियाणा के सोनीपत से बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। आप यहाँ देख भी सकते हैं ये हरियाणा के सोनीपत से बिलोंग करते हैं और इनको कौन सा गोल्ड मेडल मिला है, ये बात आपको याद रखनी है। सोनीपत आपको दिख गया होगा। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, यहां पर हम ज्यादा डिटेल नहीं करेंगे, नॉर्मल बस क्वेश्चन और आंसर, थोड़ी बहुत डिटेल। तो अगला क्वेश्चन है, who appointed as independent director of HSBC Asia. तो HSBC Asia जो बैंक है उसके इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन बन गए हैं? तो ये SBI के पूर्व अध्यक्ष हैं, पूर्व चेयरमैन हैं, इनका नाम है रजनीश कुमार, ये बन गए हैं। आगे बात करते हैं, यहाँ पर वही सब लिखा हुआ है। अगर आप देखना चाहें तो HSBC के CEO हैं पीटर वोंग और फाउंड इनको किया था थॉमस हर्डलैंड ने, शूथरलैंड ने, और इसको 1865 में फाउंड किया गया था। यहाँ पर बात करें, which government launches mission Vatsalya for women, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा महाराष्ट्र ने मिशन वात्सल्य फॉर वुमेन्स के लिए लॉन्च किया था, जिनके हस्बैंड कोविड नाइन्टीन में उनकी डेथ हो गई है, उनके लिए है मिशन वात्सल्य। सुविधाएं वगैरह प्रोवाइड करेगी महाराष्ट्र गवर्नमेंट। महाराष्ट्र के बारे में सारी डिटेल में ये करंट अफेयर की जो डेली मेरी सीरीज चलती है उसमें मैं कवर करता हूं, तो आप उसे ज़रूर फॉलो करें जिससे आपको बेनिफिट मिले। अगला क्वेश्चन है, Paralympic 2020 Mariyappan Thangavelu wins which medal in मेंस हाई जंप, मेन की हाई जंप है, जंप करते हैं और तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। इनको सिल्वर मेडल इस साल मिला है और 2016 वाला जो ओलंपिक था उसमें इनको गोल्ड मेडल मिला था। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये इस साल फ्लैग लेकर आगे चलने वाले थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के जो एक मरीज है उसके कांटेक्ट में आ गए, जिसकी वजह से इनको लेने से मना कर दिया, मतलब पार्टिसिपेट लेने से मना कर दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरियप्पन थंगवेलू जी जो कि गोल्ड, अ, सिल्वर जीते हैं, माफ कीजिएगा सिल्वर जीते हैं और हाई जंप ये करते हैं। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है which rank Amul in Renobank 2021 global dairy top 20 report. तो 20 टॉप जो, अ, डेयरी वाली कंपनियां हैं उनमें अमूल का रैंक आया है 18वां दुनिया के रैंक में। ठीक है, और टॉप किसने किया है तो आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा, तो टॉप किया है इस बार लैक्टलिस ने। किसने? लैक्टलिस ने, और नेस्ले को पीछे छोड़ दिया है। नेस्ले स्विट्जरलैंड की कंपनी है और लैक्टलिस फ्रेंच की कंपनी है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है which IIT announces online platform e source. तो ई सोर्स को किसने लॉन्च किया है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा आईआईटी मद्रास ने। मैं रेगुलर इसको रिवाइज भी कराता रहता हूं। तो आईआईटी मद्रास ने ई सोर्स को लॉन्च किया है, मतलब अब आपकी जो इलेक्ट्रॉनिक, अ, पेपर वगैरह होंगे उनको इलेक्ट्रॉनिकली आप इसको रख सकते हैं इस, इसके माध्यम से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है टू लॉन्च मेरा काम मेरा मान scheme to help unemployment youth. जो अनएम्प्लॉयड यूथ हैं उनकी हेल्प करने के लिए मेरा काम मेरा नाम मेरा मान स्कीम को पंजाब ने लॉन्च किया था, जिससे कि उनकी स्किल्स को डेवलप किया जाए और उनको जॉब प्रोवाइड कराई जाए, और जब तक जॉब ना मिले तब तक 2500 रुपये भी भत्ते के रूप में दिए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है which IIT develops world first plant based smart small smart माफ कीजिएगा स्मार्ट एयर प्यूरिफायर। तो स्मार्ट एयर प्यूरिफायर जो कि प्लांट बेस्ड है, दुनिया का पहला है, किसने लॉन्च किया? ये अगर जो आप रेगुलर मेरी सीरीज, वो करंट अफेयर वाली सीरीज है, उसको फॉलो कर रहे होंगे तो ये बहुत सा बचकाने से क्वेश्चन आपको लग रहे होंगे। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा आईआईटी रोपड़, आईआईटी रोपड़, क्योंकि मैं बहुत बार आपको रिवाइज करा चुका हूँ महीने में कुछ इस तरीके से। यहाँ पर ये सारी चीज़ें मैं जो डेली सीरीज चलती है उसमें रिवाइज कराता हूँ, तो आप भी आदत डालिए, 15 मिनट सुबह उठिए और फॉलो कीजिए। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है Bigg Boss 13 winner Sidharth Shukla passes away belong to which state. तो इनका जन्म महाराष्ट्र और मृत्यु भी महाराष्ट्र में हुई थी, तो मतलब महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं और बहुत चर्चित प्लेयर थे, मतलब चर, चर्चित प्लेयर माफ कीजिएगा, चर्चित एक्टर थे, मॉडल थे, और अभी इनकी रिसेंटली डेथ हो गई है और हार्ट अटैक की वजह से इनकी डेथ हुई है। अगला क्वेश्चन है Who appointed as CBDT chairman, तो सीबीडीटी के चेयरमैन कौन बन गए हैं? तो आंसर यहां पर हो जाएगा जेबी मोहापात्रा जी। जेबी मोहापात्रा जी को नया central board of direct taxes का, अ, चेयरमैन बना दिया गया है। पीसी मोदी की जगह इन्होंने ली है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है which country declare food emergency as forex crisis. तो फूड क्राइसिस की वजह से श्रीलंका ने अभी हाल ही में, अ, इमरजेंसी की घोषणा कर दी है। अगला क्वेश्चन है union territory of Ladakh has declared as the new state animal name is. तो नेम है उसका स्नो लेपर्ड, स्नो लियोपार्ड, माफ कीजिए, स्नो लियोपार्ड को, अ, लद्दाख यूनियन टेरिटरी ने अपना स्टेट एनिमल घोषित कर दिया है। तो यूनियन टेरिटरी ने, अ, एनिमल और साथ-साथ इन्होंने अपनी स्टेट बर्ड को भी घोषित किया है। तो स्टेट बर्ड है इनकी ब्लैक नेक्ड क्रेन और एनिमल है इनका स्नो लियोपार्ड, जिसका साइंटिफिक नेम है पैंथर यूनिका, और ब्लैक नेक्ड क्रेन का साइंटिफिक नाम है क्रूस निक्रिकोलिस। आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है who wins bird photographer of the year 2021। तो आंसर यहां पर हो जाएगा अलेजेंड्रो प्रियाटो। अलेजेंड्रो प्रियाटो जो सी ऑप्शन लिखा हुआ है, यह आंसर सही है। अलेजेंड्रो प्रियाटो जो कि मैक्सिकन, मैक्सिको के फोटोग्राफर हैं, इन्होंने एक चिड़िया की फोटो ली थी जो कि यूएस और मैक्सिको के बॉर्डर पर बैठी हुई सो तारों को देख रही थी। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है which female become first Indian women to win two medal in para Olympic. तो आंसर यहां पर हो जाएगा अवनी लेकारा। अवनी लेखारा जो कि राजस्थान से बिलोंग करती हैं, राजस्थान के जयपुर से बिलोंग करती हैं, और इन्होंने दो मेडल जीतकर इस साल रिकॉर्ड बना दिया। एक था ब्रॉन्ज मेडल और एक था गोल्ड मेडल। ये पहली गोल्ड जीतने वाले भी वाली प्लेयर बनी है, ये भी एक अपने में रिकॉर्ड है। ठीक है, जयपुर राजस्थान से ये बिलोंग करती हैं। अगला क्वेश्चन हो जाएगा new development bank approves which country as new member. तो आंसर यहां पर हो जाएगा न्यू डेवलपमेंट बैंक जो कि ब्रिक्स का एक बैंक है, ब्रिक्स जो कि एक कंट्री का ऑर्गेनाइजेशन है उसका एक बैंक है, और उसने यूएई, बांग्लादेश और उरुग्वे को अपना नया मेंबर बना दिया है। डी ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है who takes over as new DG of BSF. BSF के नए डीजी कौन बने हैं? तो आंसर यहां पर हो जाएगा, हो जाएगा पंकज कुमार सिंह। पंकज कुमार सिंह नए डीजी बने हैं बीएसएफ के। ठीक है, यहां पर तो पंकज कुमार सिंह हमने पढ़ लिया कि नए डीजी बने हैं बीएसएफ के, लेकिन जो कि आईटीबीपी के एसएस देसवाल साहब थे उन्होंने भी इस्तीफा दिया है। तो आंसर हो जाएगा उनकी जगह किसने ली है, तो आंसर हो जाएगा संजय अरोड़ा। इसी क्वेश्चन में मैंने दो क्वेश्चन यहां पर आपके लिए कवर कर दिए।
अगला question, who appointed as Rajya Sabha secretary general? तो राज्यसभा सेक्रेटरी जनरल कौन बन गए हैं? आंसर हो जाएगा पीपी के रामाचार्युलू। अगर रेगुलर आप करंट अफेयर वाली वीडियो मेरी फॉलो कर रहे होंगे तो ये बहुत आसान आपको लग रहा होगा। इस ये जो क्वेश्चंस है बहुत बस रिवाइज के रूप में आप ले रहे होंगे। एम वेंकैया नायडू ने इनको अपॉइंट किया है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है which state will be hosted next defence expo? तो अभी जो नेक्स्ट डिफेंस एक्सपो कौन होस्ट करने वाला है? तो आंसर होगा गुजरात। और अभी जो पिछला हुआ है वो लखनऊ, उत्तर प्रदेश लखनऊ में होस्ट किया गया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं गुजरात, और इसी तरीके की डिटेल आपको daily current affair वाली वीडियो में मिलेगी। आगे बात करें, which university tops Times World University ranking 2022? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। इसने टॉप कर दिया है टाइम्स वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में जो 2022 की रही है। और सेकंड नंबर पर कौन रहा है? तो California Institute of Technology, third पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। और इंडिया की कोई रही है क्या? बिल्कुल, 300 से 301 से 350 का जो ब्रैकेट था उसमें आई I S C जो बेंगलोर है वो इस पर रही है। और 351 से 400 के बीच में आईआईटी रोपड़ रही है और आईआईटी इंदौर 401 से 500 ब्रैक 500 के ब्रैकेट में रही थी। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, where to set up science city named after Rajiv Gandhi? तो आंसर यहां पर होगा राजीव गांधी के नाम पर महाराष्ट्र ने घोषित कर दिया है कि वो साइंस सिटी बनाएंगे। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं detail, Bharat Ratna Rajiv Gandhi science innovation city को सेट करने वाले हैं महाराष्ट्र। कहां पर सेट करने वाले हैं? तो पुणे में इसको सेट करने वाले हैं। एक सौ इक्यानवे करोड़ की पूरी लागत लगेगी। अगला question, Tokyo Olympic Manish Narwal wins which medal in 50 metre mixed pistol? तो 50 मीटर मिक्स्ड पिस्टल में जो सुमित मनीष नरवाल जी हैं इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है। जो इनके पार्टनर थे उनका नाम था सिंहराज अधाना जी, उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, who becomes first women CMD of Engineering India Limited? तो इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड की पहली सीएमडी बन गई है और वो महिला रही हैं। तो आंसर इनका हो जाएगा वर्तिका शुक्ला जी। वर्तिका शुक्ला जी जो आप यहां पर देख सकते हैं ये बन गई है सीएमडी इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड की। जो इस इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड है इसको फाउंड किया गया था 1965 में। अगला question, who wins Dutch Grand Prix 2021? तो डच ग्रैंड प्रिक्स को जीत गए हैं मैक्स वर्स्टप्पन। आगे बात करते हैं, मैक्सिको के माफ कीजिएगा, रेड रेड बुल चलाते हैं और नीदरलैंड के प्लेयर हैं मैक्स वर्स्टप्पन, ये डच ग्रैंड प्रिक्स को जीत गए हैं।
अगला question, which country becomes first Asian nation to launch plastic pact? तो प्लास्टिक पैक्ट को किसने लॉन्च कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा इंडिया। भारत के, भारत है जो कि एशिया का पहला कंट्री बन गया है जो कि प्लास्टिक पैक्ट को लॉन्च कर दिया है। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, India's first dugong conservation reserve to come up in which state? तो आंसर यहां पर हो जाएगा, या यहां पर आप देख सकते हैं ये तमिलनाडु, तमिलनाडु में कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है जो कि डुगोंग है उसका पहला है। ठीक है, इनके नंबर्स कम हो गए हैं, इसकी वजह से ऐसा काम किया जा रहा है। तो अगला क्वेश्चन है, 28 India and which country maritime bilateral exercise SIMBEX 2021 held? Answer हो जाएगा इंडिया और सिंगापुर के बीच में ये जो सिम्बेक्स 2021 एक्सरसाइज है वो हुई है। और हुई कहाँ पर है तो ये आप अगर जानना चाहें तो ये साउथ चाइना सी में इसको करा गया है। और प्रेसिडेंट हलीमा याकूब है, कहाँ के? सिंगापुर के। Equitas bank appointed which bank as which players as brand ambassador? तो आंसर यहां पर हो जाएगा, आप ये देख सकते हैं हॉकी टीम की कैप्टन है रानी रामपाल जी और दूसरे हैं स्मृति मंधाना जी। तो डी ऑप्शन यहां पर सही है और ये दोनों इक्विटास बैंक के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बात करें, which actress unveil her book title back to the root? तो आप यहां देख सकते हैं तमन्ना भाटिया जी ने अपनी एक बुक लॉन्च कर दी है, उसका नाम है बैक टू द रूट। अगला question, India first bio brick based building opened at which IIT? तो आंसर हो जाएगा आईआईटी हैदराबाद। आईआईटी हैदराबाद में पहली बायोब्रिक बेस्ड बिल्डिंग बनाई गई है, ये आंसर सही होगा, बी ऑप्शन यहां पर सही है। अगला क्वेश्चन, 130 मतलब 130वां edition of Durand Cup kick off in which city? तो आंसर होगा ये कोलकाता में ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है, वेस्ट बंगाल की कैपिटल है कोलकाता, और पहला ऑर्गेनाइज हुआ था ये 1888 में, और कहां पर हुआ था तो हिमाचल प्रदेश के दगसाई जगह पर ऑर्गेनाइज कराया गया था। और अगर बताऊं मैं आपको इसको जीत कौन गया है तो गोवा की जो एक फुटबॉल क्लब है वो इसको जीत गया है, और गोवा पहली बार ऐसा हुआ है कि डूरंड कप को जीता है। अगला question, recently which station, which railway station certified 5 star eat right station? तो आंसर हो जाएगा चंडीगढ़। चंडीगढ़ के जो railway स्टेशन है उसको 5 स्टार ईट राइट स्टेशन का दर्जा मिला है। अगला क्वेश्चन यहां पर आप देख सकते हैं चंडीगढ़ को मिला है, और चंडीगढ़ के साथ अब 5 स्टेट हो चुके हैं जिसको 5 स्टार ईट राइट स्टेशन का सर्टिफिकेट मिला है। और, और कौन-कौन से हैं तो आनंद विहार हो गया, छत्रपति शिवाजी वाला मुंबई सेंट्रल जो कि पहला था, मुंबई सेंट्रल पहला था जिसको दिया गया था, उसके बाद वडोदरा, ये चार तो ये है और चंडीगढ़ वाला पांच हो गए, ठीक है। फसाई के द्वारा इसको दिया जाता है। अगला question, how many teachers awarded to national teacher award twenty twenty, 2021? तो आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट साहब ने 44 टीचरों को नेशनल टीचर्स अवार्ड 2021 का दिया है, जिसमें से 9 महिलाएं थीं और बाकी जो बच गए वो पुरुष थे, मतलब 35, अ, अ, मेल थे और 9 महिलाएं थीं। अगला question, who wins global award in turtle conservation? तो टर्टल कंजर्वेशन करने के उसमें किसको ग्लोबल अवार्ड मिला है? तो आंसर होगा शैलेंद्र सिंह को, जो आप यहाँ नीचे फोटो देख सकते हैं। शैलेंद्र सिंह को टर्टल को कंजर्व करने की, के लिए, अ, बहल, अ, बहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया है। अगला question, वे, अ, India's tallest air purifier tower installed in which state और यूटी? तो आंसर हो जाएगा चंडीगढ़ में टॉलेस्ट एयर प्यूरिफायर लगाया गया है। अगर आपसे पूछा जाए पहला कहां लगाया गया है तो आंसर होगा दिल्ली, और टॉलेस्ट तो चंडीगढ़ आंसर यहां पर सही होगा, ठीक है। अगला question, which government launches Watan Prem Yojana? तो आंसर हो जाएगा गुजरात ने वतन प्रेम योजना अभी इस, अ, रिसेंटली लॉन्च की थी। यहां पर बता दूं यहां होगा क्या, स्मार्ट क्लासेस बनाई जाएंगी, अ, सीसीटीवी लगाए जाएंगे, वाटर की रिसाइकलिंग अच्छे से की जाएगी, सोलर एनर्जी को ज़्यादा यूज़ किया जाएगा, स्ट्रीट लाइट अच्छे से लगाई जाएंगी, ये सारी चीज़ें यहाँ पर करने वाले हैं। और आगे बात करते हैं अगला question, Guinness world record recognise who football player for most goal score? तो सबसे ज़्यादा गोल स्कोर बनाने वाले रोनाल्डो बन गए हैं। गिनीज, अ, वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका नाम दर्ज हो चुका है और कितने लग, अ, कितने गोल कर दिए हैं, 111 कर दिए हैं, अभी भी और आगे खेलेंगे तो करते रहेंगे। अगला question, Tata A I A life name who's as brand ambassador? तो आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा जी को टाटा ए आई ए लाइफ ने अपना ब्रांड एम्बेसडर चुन लिया है। यहां पर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, India's first emergency landing facility on national highway in which state? तो आंसर हो जाएगा राजस्थान का एक हाईवे है, अ, 925A, ये वाला हाईवे है नेशनल हाईवे, जहां पर अब इमरजेंसी जो लैंडिंग होगी उसकी फैसिलिटी बना दी गई है, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं 925A जो नेशनल हाईवे है राजस्थान में, राजस्थान के बाड़मेर में, वहां पर अब इमरजेंसी लैंडिंग के लिए फैसिलिटी बन चुकी है। अगला question, which country becomes first country in world to begin vaccination toddler? तो मतलब बच्चों को वैक्सीन देने वाले क्यूबा बन चुका है पहली ऐसी कंट्री। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहली कंट्री क्यूबा बन चुका है। बात बहुत सारे लोग कर रहे थे, चाइना कर रहा था, अ, अ, यूएई कर रहा था, वेनेजुएला कर रहा था, लेकिन क्यूबा पहला ऐसा कंट्री बन गया है जो बच्चों को वैक्सीन दे रहा है।
Which workshop bag best energy efficient unit award? तो आंसर हो जाएगा ट्रिकी या ट्रिची गोल्डन रॉक। इसको पहला, इसको ये railway का एक सब्सिडरी टाइप सब्सिडरी है जो कि जिसको पहला अपना अवार्ड मिला है बेस्ट एनर्जी एफिशिएंट का। ठीक है, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी railway की जो वर्कशॉप है उसको ऐसा अवार्ड दिया गया है। अगला question, which country successful launches new earth observer satellite Gaofen 502? तो चाइना ने ऐसा कर दिया है और ग्वाफेन 502 को चाइना ने लॉन्च किया है और सक्सेसफुली लॉन्च किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, who is new CMD of National Fertiliser Limited? National Fertiliser Limited के नए सीएमडी कौन बन गए हैं? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा निर्लेप सिंह राय जी। निर्लेप सिंह राय जी यहाँ पर बन गए हैं सीएमडी नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के। ठीक है, अगला question, who is the new CM of Gujarat? तो आंसर हो जाएगा भूपेंद्र पटेल जी नए सीएम बन गए हैं। विजय रूपानी को हटाकर भूपेंद्र पटेल जी नए सीएम बने हैं। दोनों वैसे बीजेपी से थे, किसी ने किसी को हटाया नहीं है, खुद इस्तीफा दिया है। अगला question, world tallest plant capture carbon from air open in which country? तो आंसर हो जाएगा आइसलैंड में ऐसा किया गया है। दुनिया का सबसे ऊंचा, सबसे लार्जेस्ट ऑक्सीजन को माफ कीजिएगा, कार्बन डाइऑक्साइड कैप्चर करने वाला एक प्लांट लगाया गया है और लगाया कहाँ है? आइसलैंड में ये कारनामा किया गया है। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, which country becomes first country to adopt bitcoin as national currency? तो आंसर हो जाएगा अल सल्वाडोर ऐसी पहली करेंसी, पहली कंट्री बन गई है जिसने अडॉप्ट कर लिया है बिटकॉइन को अपनी नेशनल करेंसी के रूप में। अगला question, who is new governor of Tamil Nadu? Governor कौन बन गए हैं तमिलनाडु के नए? तो आंसर हो जाएगा आर एन रवि, जो कि नागालैंड के गवर्नर थे, अब तमिलनाडु के गवर्नर बन चुके हैं। नागालैंड का जो भार है वो असम के गवर्नर को दे दिया गया है, जगदीश मुखी जिनका नाम है। आगे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तमिलनाडु के जो गवर्नर थे बनवारी लाल पुरोहित जी, वो पंजाब पहुंच गए। आर एन रवि जो कि नागालैंड के गवर्नर थे वो तमिलनाडु के बन गए और जगदीश मुखी जी जो कि असम के गवर्नर, गवर्नर थे उनको नागालैंड का भार भी दे दिया गया। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, who named chairman of National Commission for Minority? तो आंसर यहां पर हो जाएगा इकबाल सिंह लालपुरा जी। इकबाल सिंह लालपुरा जी को चेयरमैन बना दिया गया है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी का।
आगे बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगला question, who wins Italian Grand Prix 2021। तो इटालियन ग्रैंड प्रिक्स को कौन जीते हैं? इनका नया नाम है, इसलिए आपको याद रखना है। इनका नाम है डैनियल रिचियार्डो। ये डैनियल रिचियार्डो जो कि इटालियन ग्रैंड प्रिक्स को जीत गए हैं और नए नाम है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना पड़ेगा। ये ऑस्ट्रेलियन और इटालियन है और मैकलारेन इस चलाते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला question, India's largest open air fernery opened in which state? तो आंसर हो जाएगा उत्तराखंड में लार्जेस्ट फर्नरी खोला गया है और दुनिया भारत का लार्जेस्ट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्नरी कहाँ खोला गया, उत्तराखंड के रानीखेत में। कहाँ पे? उत्तराखंड के रानीखेत में खोला गया है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है। आप सोच रहे होंगे इतनी जल्दी जल्दी क्यों जा रहा हूँ, जल्दी जल्दी नहीं जाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो बन जाएगी, लंबी वीडियो बनेगी तो आपको कवर करने में दिक्कत हो जाएगी, इसलिए मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि सारे क्वेश्चन को मैं यहाँ पे कम डिटेल में कवर कर सकूँ। तो in men's category who has lifted his first grand slam trophy as US Open 2021। तो पहली बार ऐसा हुआ है ये जीते हैं। वैसे तीन तिकोड़ी जीतती हैं, कौन से आपको पता होगा, तीन बेस्ट प्लेयर हैं, राफेल नडाल हो गया, नोवाक जोकोविच हो गया और एक और प्लेयर है, वो तीनों नहीं जीते हैं, कोई नया नाम आ गया है इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो आंसर हो जाएगा यूएस ओपन 2021 को कौन जीते हैं, डेनियल मेदवेदेव ये जीते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका पहला ये ग्रैंड स्लैम है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। रशिया के प्लेयर हैं और नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं उनको हराया है इन्होंने, ठीक है। महिलाओं में अगर बात की जाए तो एमा रेडुकानु ये भी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत यंगेस्ट हैं और जीती हैं ये भी, और ग्रेट ब्रिटेन से बिलोंग करती हैं। और इन्होंने हराया किसको है, तो लेलाह एनी फर्नांडिस को हराया है। और एमा रेडुकानो ये इंपॉर्टेंट है, ग्रेट ब्रिटेन से बिलोंग करती है। यहाँ पर पूरी लिस्ट है, आप देख सकते हैं। अगला question, who appointed whose as its new CEO, नए सीईओ कौन बन गए हैं याहू के, तो जिम लेंजोन नए सीईओ बन गए हैं याहू के। अगला question, who elected as new PM of Morocco, Morocco के नए पीएम कौन बन गए हैं, अजीज अखानोच। सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, यहाँ पर आप देख भी सके। अगला क्वेश्चन, नुआखाऊ नुआखाई Jhuhar harvest festival celebrated in, answer हो जाएगा उड़ीसा में इसको मनाया जाता है। धान की जो कटाई होती है उस समय, उस समय पर मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, who join as mentor Indian team for the T twenty world cup, तो आंसर हो जाएगा महेंद्र सिंह धोनी भारतीय टीम के साथ जुड़ गए हैं टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के साथ, वर्ल्ड कप के लिए।
जो कि यूएई में होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, which state government launches millet mission to become millet hub of India? तो आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़ ने अभी एक स्कीम लॉन्च की है, मिलेट मिशन। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, medicine from the sky initiative launched in which state? तो आंसर हो जाएगा तेलंगाना ने अभी ये स्कीम को लॉन्च किया है और इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है, पहले ही ऐसी कोई स्कीम लॉन्च हुई है और किसने लॉन्च किया है तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कि हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, International Olympic Committee suspended which country from Beijing Olympic? Beijing मतलब विंटर वाला ओलंपिक 2022 में होने वाला है, कहां पर? बीजिंग में। और बीजिंग में होने वाले ओलंपिक के लिए नॉर्थ कोरिया को इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने बैन कर दिया है, मतलब सस्पेंड कर दिया है। ठीक है, आगे बात करते हैं, which payment bank launches FASTag based metro parking facility? तो आंसर यहां पर हो जाएगा पेटीएम। पेटीएम अब दिल्ली की जो डीएमआरसी है वो फास्टैग बेस्ड मेट्रो पार्किंग की फैसिलिटी में पेटीएम पैसों का आदान प्रदान का सारा देखरेख करने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, who named as ICC player of the month for August? तो आंसर हो जाएगा इंग्लैंड के टेस्ट टीम के जो कैप्टन है, इनका नाम है जो रूट, इनको मिला है best player of the month अगस्त का। और आयरलैंड की एक प्लेयर है, यहाँ पर मैं इनका नाम बता दूं, मैं ज़्यादा क्रिकेट फॉलो नहीं करता इसलिए मुझे इनका नाम याद नहीं है, तो एमेयर रिचार्डसन ये है आयरलैंड से। और जो इंग्लैंड टीम के टेस्ट टीम के जो कैप्टन है जो रूट, इनका, इनको अगस्त मंथ का प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which country host the first ever global Buddhist conference? तो आंसर हो जाएगा इंडिया के बिहार में, इंडिया के बिहार नालंदा में इसको ऑर्गेनाइज कराया जाएगा, उसके बाद और दूसरे देशों में भी ऑर्गेनाइज होंगे ये। अगला क्वेश्चन है, which country has launched project Udaan? तो आंसर हो जाएगा आईआईटी बॉम्बे ने प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which company commissioned India's first plant to capture CO2? तो आपने पढ़ा स्विट-, आइस, आइसलैंड, आइसलैंड एक ऐसी कंट्री बन गया जो उसकी लार्जेस्ट, लार्जेस्ट CO2 capture लगाएगा, और साथ-साथ टाटा, टाटा स्टील जो कि अपने एक प्लांट में कार्बन कैप्चर करने के लिए एक मशीन लगाने वाला है। भारत का ये पहला है तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, who launches digital commerce platform Equinox? तो इन्फोसिस ने डिजिटल प्लेटफॉर्म इक्विनॉक्स को लॉन्च कर दिया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which UT launches one gram panchayat one digi pay Sakhi? तो आप यहां देख सकते हैं मनोज सिन्हा जो कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं, उन्होंने ही, अ, one gram panchayat one digi pay Sakhi को लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन है, Who will be the new ombudsman cum ethics officer of Delhi and district cricket association. तो जम्मू कश्मीर की पहली हाई कोर्ट की पहली न्यायाधीश थी, पहली मुख्य न्यायाधीश थी, इनका नाम था इंदु मल्होत्रा। पहली का मतलब पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी इंदु मल्होत्रा जी, उनको डीडीसीए का बना दिया गया है एथिक ऑफिसर। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है India and which country joint military exercise Surya Kiran, जो कि कौन सा कौन सा संस्करण था, तो पंद्रहवां संस्करण था। पिथौरागढ़, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में इसको कराया जा रहा था और किसके द्वारा, किसके साथ ही इंडिया करता है इसको, नेपाल के साथ इसको करता है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है who appointed as CMD of National Small Industrial Corporation Limited, तो आंसर हो जाएगा अलका ननगिया अरोड़ा जी। अलका ननगिया अरोड़ा जी जो कि सीएमडी बन गई है National Small Industrial Corporation Limited के। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, और जो यहाँ पर बात की गई है small National Small Industry Corporation जो कि एमएसएमई में आती है, और इसके जो हमारे कैबिनेट मिनिस्टर हैं वो है श्री नारायण तनु राणे, अभी फेमस भी रहे हैं, जेल वेल गए हैं इसलिए। अगला क्वेश्चन है India's 61 software technology park centre opened in which state, तो आंसर हो जाएगा नागालैंड का पहला और भारत का इकसठवां टेक्नो, सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क सेंटर खोला गया है, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है who named as 2021 international youth eco hero, तो आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका नाम है आयान संकटा, आयान संकटा जो कि बन गए हैं, जो कि 12 साल के हैं सिर्फ, और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में इनका अहम योगदान रहा है, जिससे, जिस, जिसके लिए इनको द एक्शन ऑफ नेचर एक अवार्ड दिया गया है। अवार्ड का नाम है 2021 इंटरनेशनल यूथ इको हीरो। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है which country announces new partnership AUKUS, तो आंसर हो जाएगा ती, तीनों कंपनी, मतलब तीनों कंट्री यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया मिलकर एक ग्रुप बना रही है जिनका नाम है ओकस। यहाँ पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है who to be new Punjab CM, तो आंसर हो जाएगा चरणजीत सिंह चन्नी। चरणजीत सिंह चन्नी नए प्राइम सीएम बन गए हैं पंजाब के। अगला question, how many Indian in Times hundred most influence people list, तो आंसर हो जाएगा यही तीन है, तो आंसर है बी ऑप्शन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ममता बनर्जी जी और साइरस पूनावाला, ये तीन लोग बन गए हैं जो कि टॉप, माफ कीजिएगा साइरस नहीं, आधार पूना, आधार पूनावाला, साइरस पूनावाला तो इनके पिताजी हैं, तो ये तीन लोग बन गए हैं जो कि टाइम्स के according top 100 most influencing people की लिस्ट में भारत से शामिल हुए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है who wins Asian snooker championship 2021? तो आंसर यहां पर हो जाएगा Pankaj Advani ji Asian snooker championship 2021 की जीत गए हैं। पिछला जो संस्करण हुआ था 2019 में उसको भी यही जीते थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है which state Sirang Khong chilli and Tamenglong orange gets GI tag? तो आंसर हो जाएगा मणिपुर। मणिपुर को सिरांग खोंग चिली और तमेंगलोंग ऑरेंज के लिए जीआई टैग दिया गया है। अगला क्वेश्चन यहां पर होगा, यहां पर आप देख सकते हैं मणिपुर यहां पर सही आंसर है, यहां पर लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन है cattle declared as state fish of which state? तो आंसर हो जाएगा सिक्किम ने अभी रिसेंटली में कैटले को अपना स्टेट फिश चुन लिया है और ये ऐसा स्टेट बन चुका है सिक्किम। सिक्किम के आप सीएम देख सकते हैं प्रेम सिंह तमांग और गवर्नर गंगा प्रसाद इनके गवर्नर हैं। Fino payment bank appoint whose as brand ambassador? तो यहां पर आप देख सकते हैं पंकज त्रिपाठी जी को, पंकज त्रिपाठी सी ऑप्शन यहां पर सही है। फिनो बैंक ने ऐसा पहले पहली बार किया है तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगला question, who sets new record in 1500 race national level? तो 1500 की जो रेस हुई है नेशनल लेवल पर उसमें एक नया रिकॉर्ड बना दिया है हरमिलन कौर बाइन ने। हर हरमिलन कौर बाइंस जो कि पंजाब से बिलोंग करती हैं, इनका नया टाइम हो गया है 4 मिनट 5 सेकंड और 39 मिली सेकंड। पहले था 4 मिनट 6 सेकंड और 0.3 मिली सेकंड। सुनीता रानी का इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अगला क्वेश्चन है who becomes 70 grand master? Seventeenth grand master Raja Ritwik ji बन गए हैं। ए ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा, यहां पर देख सकते हैं आप। अगला question, India's first indigenous cruise liner launches by? तो आंसर हो जाएगा आईआरसीटीसी द्वारा, जो कि railway की एक खाना वाना प्रोवाइड कराने की और रिजर्वेशन वगैरह कर, ऑनलाइन करने वाली एक प्लेटफॉर्म है, जो कि फर्स्ट इंडिजीनियस क्रूज लाइनर को चलाने वाला है, यात्री वगैरह के लिए चलती है पोर्ट टू पोर्ट। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है what is rank of India in global innovation index 2021? तो आंसर यहां पर हो जाएगा 46 रैंक भारत को मिली है, ये बात आपको याद रखनी है। टॉप किया है स्विट्जरलैंड ने और WIPO world intellectual property organisation द्वारा इसको निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन है which country becomes ninth member of the Shanghai corporation organisation? तो आंसर हो जाएगा ऑब्जर्वर कंट्री से ईरान कंट्री को नाइन्थ मेंबर एससीओ का बना दिया गया है। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं ऑब्जर्वर स्टेट थे पहले 4, अब अब, अब रह गए हैं 3, अफगानिस्तान, बेलारूस और मंगोलिया। ईरान पहुंच गया है यहां से यहां। अगला question, Justin Trudeau wins third term as prime minister of which country? तो आंसर हो जाएगा कनाडा के। कनाडा के Justin Trudeau third time prime minister बन गए हैं। आप इनकी यहाँ पे तस्वीर भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं which state of government to set up electronic park. तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश ने अभी सेट करने की घोषणा कर दी है कि इलेक्ट्रॉनिक पार्क वो बनाएंगे। कहाँ बनाएंगे? तो यमुना एक्सप्रेस वे जो इंडस्ट्री डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसके द्वारा बनाया जाएगा और इसी एरिया के नोएडा के आसपास इसको बनाने की अभी योजना बनाई हुई है। अगला क्वेश्चन है who received national Florence Nightingale award 2020? तो आंसर यहां पर हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं ब्रिगेडियर है ये, इनका नाम है S V Saraswati ji. S V Saraswati ji जो कि काम कर रही है इंडियन आर्मी के लिए और इनको नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 का दिया गया है। नर्सों को दिया, नर्सों का बहुत बड़ा अवार्ड में से एक है, मतलब सबसे बड़ा अवार्ड है ये। और एस वी सरस्वती जी को, ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती जी को यह अवार्ड दिया गया है। अगला question, which state set up a tea park at Kamrup district Chaygaon? तो ये एक जगह है, एक डिस्ट्रिक्ट चायगांव, जहां पर जो कि एक टी पार्क वहां पर सेटअप किया जाएगा, ये है असम में। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। यहाँ पर टी वगैरह को प्रमोट करने के लिए ऐसा काम किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है who appointed as new IAF, मतलब इंडियन एयरफोर्स चीफ। तो आंसर हो जाएंगे ये ट्वेंटी सेवेंथ नंबर के वी आर चौधरी जी बन गए हैं इंडियन एयरफोर्स के चीफ, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं विवेक राम चौधरी जी सत्ताईसवें नंबर के हैं ये। अगला क्वेश्चन हो जाएगा which UT set to roll out first edition of Himalayan film festival 2021? तो आंसर हो जाएगा लद्दाख, जो कि पहला एडिशन चल रहा है हिमालयन फिल्म फेस्टिवल का, उसको होस्ट करेगा, ठीक है। अगला question, Beijing 2022 launches official slogan. Answer हो जाएगा टुगेदर फॉर स्टैंड, माफ कीजिएगा, together for a shared future. ये आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन सही है, जो कि बीजिंग 2021 मतलब चाइना में होने वाला है 2022 का जो ओलंपिक है, विंटर ओलंपिक, उसके लिए together for a shared future ये एक स्लोगन लॉन्च किया गया है, आपको ये बात याद रखनी है। अगला question, who receives SDG progress award? तो आप देख सकते हैं बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं, इनका नाम है शेख हसीना जी, इनको मिला है एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड, ठीक है। चलिए आगे बात करें, Which state host men's hockey junior world cup? तो आंसर हो जाएगा उड़ीसा होस्ट करेगा men's hockey junior world cup. ठीक है, चलिए आगे बात करें, who appointed civil aviation secretary? तो आंसर यहां पर हो जाएगा Rajiv Bansal ji. Rajiv Bansal ji civil aviation secretary चुने गए हैं, यहां पर आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, which highest EV charging station inaugurated in which state? तो हिमाचल प्रदेश में highest EV charging station inaugurate किया गया है। अगला question, who appointed WHO brand WHO ambassador for global health financing? तो आंसर हो जाएगा पूर्व प्रधानमंत्री हैं, कहाँ के? यूके के, इनका नाम है गॉर्डन ब्राउन। गॉर्डन ब्राउन को एम्बेसडर के रूप में चुना है ग्लोबल हेल्थ फाइनेंसिंग के। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, statue of bitcoin founder Satoshi Nakamoto, जो सतोशी नकामोतो हैं ये बिटकॉइन के फाउंडर हैं, इनका स्टैचू कहां पर अनवील किया गया है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा हंगरी, जो कि बूडापेस्ट, हंगरी की जो कैपिटल है बूडापेस्ट, वहां पर इसको लगाया जा रहा है। ठीक है, चलिए आगे बात करें, who wins the Russian Grand Prix 2021? तो लुइस हैमिल्टन अपनी सभी रेस को जीत गए हैं, जिसका और कौन सी रेस थी वो? तो रशियन ग्रैंड प्रिक्स 2021 रेस थी। ठीक है, अगला यहाँ पर बात कर ले, लुइस हैमिल्टन मर्सिडीज चलाते हैं, ग्रेट ब्रिटेन के प्लेयर हैं। अगला question, which state Naga cucumber gets geographical identification tag? तो आंसर हो जाएगा नागालैंड को जीआई टैग मिला है नागा कुकुम्बर के लिए। ठीक है, आगे बात करते हैं, खीरा है एक प्रकार का। Cricketer Moeen Ali announces retirement from test, belong to which country? तो आंसर हो जाएगा इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं, ऑलराउंडर हैं और अब इन्होंने टेस्ट से रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। Master Bank ropes which chess player as its global ambassador? तो आंसर हो जाएगा मैग्नस कार्लसन को ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में चुन लिया है मास्टर कार्ड ने। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है, cyclone storm Gulab hit which state majority? तो आंसर हो जाएगा बोथ, सी ऑप्शन सही है, आंध्र प्रदेश उड़ीसा दोनों को इसने हिट किया है। गुलाब का नाम पाकिस्तान ने रखा था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एटलीस्ट अपने कम से कम एक या दो ग्रुप में आपको ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है जिसमें कम से कम 50 या 60 बच्चे आपके साथ जुड़े हों जो तैयारी कर रहे हों। धन्यवाद।